महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश सीमा और सावनी तहसील के अंतिम छोर पर बसा केलवद नगरी से कुछ दूरी स्थित कपिलेश्वर मंदिर भक्ति, आस्था और तपस्या का पावन समागम के साथ ही अनेकों महान तपस्वियों के पावन कर कमलों से पावन धाम है।
नैसर्गिक छटाओं से ओतप्रोत इस पुरातन मंदिर से अनेक किंवदंतियां जुड़ी हुई हैं। अनेक पुरातन ग्रंथों में यहाँ का उल्लेख घोर तपस्वी कपिल मुनि की तपभूमि और गौमाता कपिला से जुड़ा हुआ बताया है। इस मंदिर परिसर में एक गौमुख है, जहाँ गौ माता के मुख से निरंतर जलधारा बहती रहती है। अगर यह जलधारा सूख जाती है, उस वर्ष अकाल या कम बारिश के संकेतों से जोड़ा जाता है। वहीं इस गौमुख धारा के जल में एक पावन गुफा होने और इसी जलभरी गुफा के अंदर संत कपिल मुनि की तपोभूमि होने की बात कही जाती है। इसी गुफा से एक किंवदंती भी जुड़ी है। कहते हैं इस गुफा से एक गाय हमेशा चरने हेतु चरवाहे के गौधन में आती थी, जिसका मेहनताना चरवाहे को नहीं मिलता था। एक दिन चरवाहा गाय का पीछा करता हुआ आया तो गाय उस गौमुख से बने झरने के नीचे स्थित गुफा में जाने लगी, तो चरवाहे ने उसकी पूंछ पकड़कर गुफा में प्रवेश किया तो वहां देखा कि एक सिद्ध पुरुष तपस्या में लीन है। गाय की आहट आते ही उन्होंने आंखें खोली तो पाया कि चरवाहा उनके आगे खड़ा होकर गाय चराने का मेहनताना मांग रहा है। तो संत महात्मा उसे आंख बंद करने को कह अपने पास जलती धुनी से कुछ जलते हुए कोयले के निवाले देकर जाने को कह अंतर्ज्ञान हो जाते हैं और चरवाहा खुद को गुफा से सटे जंगल में पाता है और तपस्वी ने दिया हुआ मेहनताना देखता है तो गुस्सा आता है और वह तपस्वी द्वारा दिए हुए कोयले के निवाले वहीं फेंक अपने घर चला जाता है और वहां घटित वृत्तांत अपनी पत्नी को बताता है। जब पत्नी उस कंबल को झाड़ कर देखती है तो उसमें एक कोयले का ढेला सोने में परिवर्तित हुआ दिखाई देते ही उसने चरवाहे को उस स्थान पर भेजा, परंतु वहां कुछ नहीं मिला। तब से ना वह गाय फिर नजर आई न तपस्वी। कपिल मुनि कहते हैं उस घटना के बाद कपिल मुनि और कपिला गौ माता गंगा सागर स्थित कपिल मुनि आश्रम में वास करते हैं। तपस्वी राम बाबा पुण्यतिथि महोत्सव इस पुरातन मंदिर में श्रावण मास के साथ ही वर्ष भर अनेक उत्सवों के साथ राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज की पावन भूमि से पधारे तपस्वी राम बाबा की पुण्यतिथि बड़े ही उत्साह से मनाई जाती है। बताते हैं कि संत राम बाबा ने जब से इस स्थान को अपनी तपोभूमि बनाया। तब से वे नियमित करीबी केलवद ग्राम आकर बच्चे, युवा वर्ग और ग्रामस्थों से मिलकर भाव भक्ति, श्रमदान आदि का मार्गदर्शन कर उन्हें अध्यात्म से जोड़ने के कारण ही इस क्षेत्र का विकास हुआ। और क्षेत्र के विधायक सुनील केदार, nagpur जिला परिषद के पूर्व उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे, कपिलेश्वर मंदिर व्यवस्थापन समिति आदि के प्रयासों से इस पुरातन मंदिर को महाराष्ट्र राज्य के पुरातन मंदिर के लिस्ट के श्रेणी में समावेश कर इस मंदिर का जीर्णोद्धार और सौंदर्यीकरण किया जा रहा है। निसर्गमय वातावरण में बसे इस मंदिर क्षेत्र में अनेक छोटे मोटे पुरातन मंदिर, प्राकृतिक गौमुख झरना और अनेकों तपस्वियों के समाधि स्थलों का दर्शन करने nagpur जिला ही नहीं महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश से बड़ी संख्या में भाविक पहुंचकर अपनी मनोकामनाएं पाते हैं। कपिलेश्वर यह मंदिर nagpur छिंदवाड़ा मार्ग पर करीब 45 किलोमीटर दूरी पर बस और रेल मार्ग से जुड़ा हुआ है।
ते हम मराठी.
मराठी.
हां, आम्ही वंदनीय महाराज तुकडोजी महाराजच्या गावचे आहे. तिथं महाराजांची समाधी आहे आणि इथे राम महाराज आमच्या गावचे आहे, मोजरीचे, अमरावती जिल्ह्यातले.
मोजरी.
आणि त्याच्यानंतर राम महाराजने अवधूत मंदिरामध्ये ध्यान प्रार्थना हे सुरू केलं होतं. ते ध्यानास्थ बसत होते अवधूत मंदिरामध्ये. त्याच्यानंतर त्यांचं मन काय पालटलं काय माहीत, मग ते या त्या गावाला जाऊन शेवटी त्यांना केळवद आवडलं. शेवटी हां
दत्तपूरला गेले, दत्तपूरला गेले ते.
अच्छा, दत्तपूरला गेले होते आधी.
हां
दत्तपूरला गेले होते वर्धा जिल्ह्यात.
हां.
हां
आणि त्याच्यानंतर सारबर्डीला गेले, तिथं ध्यानस्थान आले पहाडात.
हां.
ये यहाँ पे एक ऋषी मुनियों की परंपरा लगी हुई है. सर्वात पहिल्यांदा इथे तुम्ही ऐकलं असेल का कपिल मुनी, त्यानंतर भारती महाराज, त्यानंतर इथे जे राम बाबा आहे, ज्यांचा पुण्यतिथी सोहळा हल्ली साजरा होतो आहे, यांचं आमूलाग्र कार्य राहिलेलं आहे. इथे तुम्ही मंदिर बघत असाल, आधी मंदिराच्या सभोवताली कळसाच्या भोवती टिनाचं शेड होतं, परंतु आज हे इतकं मोठं प्रशस्त स्थळ बनलेलं आहे.
प्रशस्त.
ही सगळी रामबाबांची कृपा आहे. त्यांचं इथे अचानकपणे 1998 साली आगमन झालं.
ये मंदिर है जागृत और ये बहुत पुराना है। इसका मार्कंडेय पुराण आपको पुरावा मिलेगा, 1155 में मिलेगा।
1155 में इसका पूरा.
1155 में स्थापित हुआ, लेकिन जो ऊपर का कलश है वो बाद में भारती महाराज ने बनाया है।
अच्छा.
अभी इसका डेवलपमेंट जो हो रहा है वो राम महाराज के पुण्य कृपा से हो रहा है सर। इसकी विशेषता ये है कि ये जागृत है, सब लोगों का मन व्रत जो है वो पूरा होता है यहाँ पे आने के बाद। वो जो गोमुख बोलते हैं कपिलेश्वर, इसलिए वो कपिल मुनि ने यहाँ तपस्या की है। और वो वहाँ से कपिला गाय जो निकलती थी वो बाहर के गुराखी के इसमें चरने जाती थी।
चरने जाती थी। हाँ।
तो वो 5-6 महीने गई।
हाँ।
उसने देखा कि भाई ये आती है, इसका मोबदला अपने को मिलता नहीं, इसलिए उसने एक दिन उसका पीछा किया। पीछा करने के बाद उसके साथ में वो अंदर चला गया कुंड में। तो वहाँ एक मुनि बैठे थे, उसने उसको तू काय के लिए आया भाई, तो उसकी बोलती बंद हो गई, डर गया वो। तो उसने अपने अंजूल में जितने कोयले आए उतने उसने झोली में डाल दिया और तू आग लगा दे बोले। उसने आग लगाया, वो बाहर निकल गया। देखता है तो कोयले दिए बोले बोले।
अभी देखा जा रहा है कि मंदिर परिसर का सौंदर्यीकरण तेजी से हो रहा है, इसके पीछे का कारण क्या कहेंगे आप?
इसके पीछे का कारण यह है, निस्वार्थ जो हमारे मिलिंद भाऊ बल्कि है, उन्होंने इंटरेस्ट लिया है इसमें और वो राम बाबा की उनके ऊपर कृपा है वो। और ये जो मेरे ख्याल से गवर्नमेंट की तरफ से भी कुछ फंड आता है यहाँ पे, और यहाँ के स्थानिक आमदार, हाँ, कम प्रमाण में आता है।
कम प्रमाण में आता है।
यहाँ के स्थानिक आमदार और यहाँ के जिला परिषद उपाध्यक्ष माजी कुंभारी जी वगैरह यहाँ पे ध्यान देते रहते हैं। और बीच बीच में जो हमारे आमदार साहब है यहाँ के, वो भी यहाँ पर थोड़ी पूछताछ करते हैं और कभी मदद लगी तो वो देते रहते हैं।
सावनेर से INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की ग्राउंड रिपोर्ट।